So hey guys, welcome back my YouTube channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि एडोब फोटोशॉप में अगर आप फ़ोटो को ओपन करते हैं और उसमें अगर आपका फ़ोटो ओपन नहीं हो रहा है तो कैसे आप उसे ठीक करके आप उसे ओपन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं।
सो गाइस, यहाँ पर जो है मैंने फोटोशॉप को ओपन कर लिया है। अब यहाँ से मैं एक फ़ोटो को जो है ओपन करता हूँ। तो यहाँ फाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, उसके बाद ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर आपको जो भी आपका फ़ोटो है वो शो करेगा। यहाँ से मैं जो अपना एक फ़ोटो सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो इस फ़ोटो को जो है मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब ओपन पे क्लिक कर देते हैं। क्लिक कर देने के बाद आपको कुछ इस प्रकार से error जो है ऑप्शन मिलता है। तो इसे आप कैसे ठीक कर सकते हैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, आपको ओके पे क्लिक कर देना है और उसके बाद उस फ़ोटो को जो है आपको ओपन करना होगा अपने फाइल से। तो यहाँ पर चलिए मैं अपने फाइल वाले ऑप्शन पे जाता हूँ और यहाँ पर देख सकते हैं मेरा इस फोल्डर पे जो है फ़ोटो रखा हुआ है। तो इस फ़ोटो को मेरे को ओपन करना होगा माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में। तो चलिए यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ और इसे ओपन करता हूँ। तो यहाँ पर जो है मैंने क्लिक कर दिया है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पिक्चर मैनेजर में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको इस वाले माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पे आपको ओपन करना है फ़ोटो। उसके बाद आपको एडिट पिक्चर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं क्रॉप का ऑप्शन, आपको क्रॉप वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद फ़ोटो को आप ऊपर से नीचे कर सकते हैं थोड़ा बहुत क्रॉप, या आप इधर किनारे से भी कर सकते हैं क्रॉप, आप चारों तरफ से भी क्रॉप कर सकते हैं, किसी साइड से भी थोड़ा सा। उसके बाद जो है आपको ओके पे क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है फाइल, फाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, आपको सेव पे क्लिक कर देना है। सेव पे क्लिक करेंगे तो आपका जो है फ़ोटो उसी फ़ोटो पे जो है क्रॉप होके सेव हो जाएगा आपके फोल्डर पे। तो यहाँ पर जो है फ़ोटो मेरा सेव हो चुका है। अब इसे मैं मिनिमाइज कर देता हूँ और आपको ओपन करके दिखाता हूँ एडोब फोटोशॉप पे। तो यहाँ पर एडोब फोटोशॉप आ चुके हैं। यहाँ पर जो है मैं फाइल वाले ऑप्शन क्लिक करके ओपन पे क्लिक करके जो है उस फ़ोटो को दोबारा से ओपन करूँगा। तो यहाँ पर जो है मेरा फ़ोटो को जो है सेलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गाइस जो है मेरा फ़ोटो जो है इस बार ओपन हो चुका है, पहले जो ओपन नहीं हो रहा था। तो गाइस इस प्रकार से आप भी अपने फ़ोटो को, किसी भी फ़ोटो को इस प्रकार से आप क्रॉप करके जो है आप एडोब फोटोशॉप पर ओपन कर सकते हैं। चलिए गाइस मिलते हैं किसी नए वीडियो पे, तब तक के लिए नमस्कार।